नमस्कार, अस्सलाम उलेकुम, मेरा नाम रोबेका लियाकत है और आप सब News 18 इंडिया पर इस वक्त एक बहुत ही खास साक्षादकार देखने वाले हैं, एक इंटर्व्यू, आजकल सबसे ज्यादा चर्चा राममंदर की है, राममंदर में जिन महमानों को बुलाया था, उनम इमाम उमर इल्यासी साहिब इस वक्त हमारे साथ जुड़ चुके हैं, अस्सलाँ आलेकुम सर्, आपका बहुत-बहुत स्वागत है, इमाम साथ फत्वा जारी हुआ, एक इमाम के खिलाफ, जी, क्या वज़र है, हैरानी की बात है, चुकि भारत में, भारत के इतिहास में, ये पहली मरतबा है कि किसी इमाम और चीफ इमाम के लिए फत्वा जारी होना, चुकि ये फत्वा एक आम फत्वा नहीं है, ये कुफर का फत्वा है, सबसे, हिंदुस्तानी दर्शकों के लिए आप बता पाए, कुफर के माने क्या है? किफर के माणाे तो आज के हिसाब से अधर अधर, इसलाम से खारिज हो जाना, अपने धर्म से खारिज हो जाना, उसका माणा किफर का फत्वा है। लव्ज वैसे काफिर हैं, कुफर काफिर से बना है, वैसे तो मुझे पर लागू नहीं होती यह वाली बात, कुफर का फत्वा, चुकि काफिर के माइने नौन बिलीवर्स के होते हैं, नास्तिक के होते हैं, तो मैं काफिर हो यह नहीं सकता हैं तो यह फत्वा कहता क्या है, आप इसलाम से खारज़? जी, उनके नहीं निगामे हैं, चुकि उनको इनको यह पता है, उनको यह साब जान कारी नहीं हैं कि यह भारत है यह जो भारत है, यह वो भारत है जहां सर्व धर्व संभाव है, यह भारत वो है जहां अनेकता में एकता है, यह इसलामिक देश नहीं है, इसलिए यह फत्वा मुझे पर लागू नहीं होता, लेकिन मैं आपको यह बताना चाहता हूँ, रुबीका, कि जिस तरह से इसकी शुरुवात हुई है, मैं राम जनम भूमी ट्रस्ट ने मुझे निमंतरन दिया, मैं वहां गया, दो दिन मुझे लगे, इस पर बहुत विचार किया, मुझे अंदादा था, विरोध होगा, लेकि इतना विरोध होगा कि कुफर का फत्वा मुझे लागू हो जाएगा, आपने का दो दिन लिए, क्या सोचने में दो दिन लिए, दो दिन सोचने में इसलिए लिए, रुबीका, क्या मैं इतना बड़ा फैसला लेने जा रहा हूँ, लोग, समाज, उस पर क्या रियक्ट उसको मेरे मन में भावा, लेकिन लास्ट मैं यही तेह हुआ, आपने अपने लोगों से बात चाहिए, नहीं, मैंने किसी से इस पर चर्चा नहीं की, किसी को घर में तक मैंने नहीं बताया, चुकि यह फैसला, मैंने अपने अंदर लिया, और इस लाको हाजिन नाजिर करके मुझे लगता है कि मेरे पहुचने से एक सुहारत का वातावरन पैदा होगा, देश में एक अच्छा पैगाम जाएगा, और देश में अमन शान्ती होगी, यह पैगाम को लेके पैगाम महबत में गया था, वहाँ जाके मैंने रुबी का, सबसे पहले निकलते ही यह पैगा में महबत का संदेश दिया था, जिसमें मैंने कहा था, कि हमारी सब की जातियां जरूर अलग हो सकती हैं, हमारे सब की पूझा पद्दती जरूर अलग हो सकती हैं, हमारे सब के धर्म जरूर अलग हो सकते हैं, हमारी आस्थाइं जरूर अलग हो सकती हैं, लेकिन हमारा जो और इंसानियत का है, हम भारत में रहते हैं, हम भारती हैं, आओ हम सब मिलकर भारत को मजबूत करें, भारतियता को मजबूत करें, रास्ट सर्वो परी है, यह मेरा पैगाम में महबत था, लेकिन आप पर जो यह आरोप लगा रहे हैं, वो यह कह सकते हैं कि आप तो संगी हैं, नहीं उनके किसी के कहने से मुझ पर को फरक में पड़ता दरसल क्या हुआ कि जैसे ही रूबी का ये पेगाम महबत का मेरा निकला तो जो महबत जिनको पसंद नहीं हैं नफरत वाले लोग उन्होंने इस मेरे बयान को जिस तरह से लिया और मेरे खिलाफ 22 जनवरी से ले अब मेरे तमाम मेरे खिलाफ मेरे टेलिफॉन पर मेरी इमेल पर मेरे सोशल मीडिया तमाम देश भर में मेरे खिलाफ इन्होंने नफरत का माहल बनाना शुरू किया मतलब वह फत्वा ऐसा जारी किया है कि आपका नंबर तक उसमें जारी कर दिया रूबी का सबसे इंपॉर्टन मैं वहां उंगली रख रही हूं हम समझदार लोग है और यह मैंने वहाँ उंगली रख लिए लेकिन ठीक उस उंगली के नीचे बस इतना बता देती हो यह देखिए यह नंबर जो है बकाइदा वह नंबर तक इस शार्व यह अनुशनय के लिखा भी है कि आपको यह फटवा हर मुसल्मान हर इमाम और हर मज़िद को भेजना लाजिम होगा उन्होंने इस तरह से इसको स्प्रेड किया तो मेरे पास मेरे नंबर्स पर धंकियों के फोन आने शुरू हो गए इसमें तीन बिंदू रूबी का बहुत इंपॉर्टन्ट हैं ये हैं कौन जिन्होंने आपके अग्ति भine अश्मान मुहमदृ मुहमद साबिर हुसेणी नाम के हैं इनकी classes चलती है मुदियों की जिस्तियूट है कोई मुफियों का अच्छा, इमाम और मुफिद मेरे फरक इमाम तरो होता है इमाम उता है। आए जिनके पीछे नमाज पढ़ है इमाम वो होता है जिसको जिसकी मान्यता सबसे जादा मानी जाती है और मुफ्ती वो होता है जो इमाम तयार करते हैं नहीं मुफ्ती वो होता है कि जिसने इसलामिक स्टडी में डॉक्टरेट की होती है पीएजडी की होती है इसलिए उनका अथर्टी होती है फत्वा देने के वो हैं मुफ्ती जो दे सकते हैं अब तीन चीजे हैं तीन बिंदू है इसमें बहुत इंपॉर्टन्ट पहला बिंदू है जो कुफर का फत्वा इन्होंने जारी किया है जिसमें बहुत सारी सजाय नाफिज हो जाती है पहली बाद तो मैं इस फत्यों को मानता नहीं हूं और मुझे लाजिम होता है क्योंकि इसलामिक देश नहीं है भारत लेकिन उन्होंने जो बिंदू दिये हैं वो बहुत इंपॉर्टन्ट है उन्होंने कहा कि आप राम प्रांध पर्थिस्टा में गए थे एजे इमाम और चीफ इमाम आप दोनों पद हैं आपके पास इसलिए आप इसलाम से खारीच दूसरा आप ने मैं पहले बिंदू पर रुखना चाहते हूं इमाम साहब तो एक इमाम की हैसियत से और चीफ इमाम की हैसियत से मैं दर्शकों को बता देना चाहती हूं कि पूरे दुनिया में इमाम जो असोसियेशन को अगर आप तॉलें तो यह प्रतिशत से ज्यादा इमाम जो हिंदूस्तान में है वो इस असोसियेशन से कहीं ना कहीं जुड़े हूए हैं तो ऐसे में आपका वहां पर जाना तो क्या बाकी इमाम इस बात को लेकर रुष्ट हैं घुस्से में हैं उनका इमानना है कि मतलब भगवान की प्राण प्रति प्राण कजा उसमें मैंने अल्रेडी भेज दिया है इस पर काम हो रहा है तेकिन जो तीन बिंदू है वो पहला बिंदू के इमाम के हैसियत से मैं नहीं जा सकता इसलिए इसलिए इसलाम से खारिज होगे दूसरा बिंदू इसमें है कि आपने कहा है कि रास्ट सर्व परी है आपने धर्म को नीचे कर दिया रास्ट को उपर कर दिया इसलिए आप इसलाम से खारिज होगे तीसरा उनका कहना बिंदू ये है कि आपने कहा कि इनसान और इनसानियत वो उपर है धर्म नीचे है तो आप इसलिए खारिज होगे तो मैं तीनों करूबी का एक जवाब देन दूसरा उन्होंने कहा है कि रास्ट सर्वोपरी है रास्ट सर्वोपरी मैंने इसलिए कहा कि हमारी सब हिंदू अपनी आस्ता से जुड़ा है पूजा पद्धिती है मुसल्मान अपनी आस्ता है इबादत करता है हर धर्म अपनी अपनी आस्ता करता है तो उनको सब को इजाज इशारा भारती होने का था इसलिए मैंने भारत और भारतियता को उपर लाया राष्ट सर्वा पर यह इसलिए मैंने ये बात उस नजर से कही लेकिन मैंने जो बात आप से कही कि आपको एक तमगाब लगा दिया जाएगा आपके सीने पर एक जिसे कहते है न आरोप का जो बैज है वो लगा दिया जाएगा कि आपके अबबा भी इमाम रहें और वो भी संग के बड़े करीब थे पहली बार अगर आरेसस मुखिया किसी मस्जिद में गए तो वो यही मस्जिद थी जहां इस वक बैठे हुने हैं यहां पर आये थे आप संग के हमेशा से करीब रहें और इसलिए वो आप पर आरोप लगा सकते हैं कि आप तो संग के लिए काम कर रहे हैं वही मैं बताना चाहरा हूं कि मैं देश के लिए काम करता हूं ना मैं किसी पार्टी के लिए काम करता हूं ना मैं किसी संस्था के लिए काम करता हूँ, मैं सिर्फ काम करता हूँ अपने देश के लिए, रास्ट सर्वो पर ही है, ये मेरा मकसद रहे, तीसरा उनका है इनसान और इनसानियत, तो मैं इस पर ये जवाब देना चाहता हूँ कि मैं, हम इनसान है, इनसान एक करेक्टर है, इंसानियत उसका जो करेक्टर है, दया का, रहम का, करुणा का, जो उसका काम है, जो उसका करम है, वो उसकी इंसानियत है, हम अच्छे हिंदू तब बन सकते हैं कि जब हम अच्छे इंसान होंगे, हम अच्छे मुसलमान जभी हो सकते हैं कि जब हम अच्छे इंसान होंगे, त आपको tourist है मुझे को लिए मुझे मुख़ीनियाया मुझे तो सभाविक है लेकिन इतनी होगी हिसक अन्दादा मुझे नहीं था मैं इसके डरने वाला नहीं हूँ चुकि प्रोग्राम सारव जनिक जाने वाला है उनको लगे का कि इमाम साह vär गए मैं ढ़ने वालों में से नहीं हूँ पहली बात ये मेरा पैगाम महब्च है और मैं अपने देश के लिए मैंने इसको किया है और मैं इसी पर आज भी अडीग हूँ अगर उनको फत्वे देने थे अगर वो इतने खाबिल है और इतने तो मैं कहता हूं कर उनको फत्वा पाकिस्ता हिजबल मुजाहिदीन और आईसाईसाई मतलब इस्लामिक स्टेट इन तमाम इस्लाम के नाम पर और मुहम्मद के नाम पर पीज भी अपान ही उनके नामों पर आप ने रखा हुआ है आतंकवाद आप पूरी दुनिया में फैला रहे हैं अगर आपको फत्वा जारी करना था आतंकवाद के खिलाफ और आतंकवादियों के खिलाफ करना चाहिए था मेरे खिलाफ फत्वादे कि आप क्या साबित करना चाहते हैं इमाम साब वो ये सवाल कर सकते हैं कि आपको चुनाव लड़ना होगा आपकी पॉलिटिक्स में आने की इच्छा होगी शायद इसलिए अपने कदम उठाया, क्या जवाब देगे? मेरी जो वह उन लोगों यही मेसेज है कि मेरा मकसद, मेरा जीवन, मेरा काम वे इनसान और इनसानियत है, रास्ट मेरे ले सर्वो पर है, मैं रास्ट के लिए काम कर रहा हूँ, और जहां तक मुझे स्यासत है, मैं स्यासत से भी इससे बड़ा पद मेरे पास चुनाओ से राज्य सभा से किसी और पार्टी के किसी पद से उपर का मेरा पद है तो मुझे किसी तरह का लालच नहीं है लेकिन हाँ इतना लालच जरूर है कि हमारे देश में अमन रहे हमारे देश में खुशाली हो हमारे देश मिलकर आगे बढ आज हमारा देश की आज इस्तिति आप अंदाज़ा लगा ये की श्री नरेंदर मोदी जी के नितर्थ में भारत जिस तरह से तरकी कर रहा है जब से 47 से लेकर आज तक हमारा भारत आर्थी किस्तिती में पांचवे अंग पर आ चुका है भारत चांद पे चला गया भारत सूरज की तरफ बढ़ रहा है भारत विश्वुरू बने की अगर सर है इस पूरी इज़त यह कहना चाहते हूं कि फिर वो कहेंगे कि आप मोदी बगत थे मैं बात मोदी जी की नहीं कर रहा हूं नेतर तो जो करेगा उसको श्रे जाएगा लेकिन बात देश की हो रही है यह तरकी कर रहा है तो जो चीज आपको दिख पा रही है हजरत, वो बाकियों को क्यों नहीं दिख पा रही है, क्या वज़ा है, यही वज़ा है कि इस बदलते भारत की यह तस्मीर है, मेरा महाँ जाना, आज का भारत, नवीन भारत, आज का भारत, उत्तम भारत, आज का भारत, स्रेश्ट भारत एक भारत होने की बात है भारतियता की बात है एक चीफ इमाम नरींड मोदी को पसंद कर रहे हैं उनकी तरफ से किये गए काम की तारीफ कर रहे हैं लेकिन दूसरी तरफ ये कहा जाता है कि मुसल्मानों और मोदी में खाई है जो कभी नहीं बढ़ सकती है आपको क्या लगता ह है उसा कि है अपना लूद करना लेंग को विरोध करना है आज 2014 से परधानमंत्री नेया पाभी विरोध विरोध कर रहे हैं उन्होंने एक भी टार्रीनी की मैं तो तब मानता हूं को असंतुली में उनकी तारिक लेकिन आज तक विरोधी विरोध हर काम का विरोध मिजाज बना होता है जिनका काम विरोध करना है विरोधी है उनको करने दीजिए लेकिन जब कोई काम बड़ा होता है जब कोई काम बड़े पैमाने पीके जाता तो उसका विरोध सभाविक है तो यह आरोब जो लग रहे है के सरकार के आते बहु संख्यक जो हैं उनकी तो बात हो रही है लेकिन आल पसंख्यक कोने में चले गए है इसा नहीं है यह समझने की बात है और समझने की ज़रॉत भी है आज जिस तरह से जो भी हमारे देश में जो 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 एसा मानते हैं आप मांते ही के मुसल्मान डर गया है वो कोने में धखिला जा चुका है, वो चुप हो गया है. तूशल रही है. एक माहौन को देश के अंदर ऐक खराब करने की साजिशरची जा रही है. इसकी फिकर करने की ज़रूवत है. वो ताकते, रास्च विरोधी ताकते, जो एक मुसल्मानों को भढ़का के, गुमरा करके अपनी राजनी धी करने जा रही है यह समझने की ज़रुवत है यह कौन लोग है यह वो लोग है जिस देससे प्रेम भी लोग है जो कि आज जो तरक्कि हो राएं देश यह वो लोगali नहीं रहे हैं यह और हम सब्सक्राइबा सतर experiment के तहट बहुत से ऐसे फैसले लिए गये हैं जिनको आप modern कह सकते हैं जिनके बारे में मेरे ख्याल से इमाम सब आपसे बहतर कोई नहीं जानेगा आज से कुछ सालों पहले तक हम हम तसवर भी नहीं कर सकते थे कैसा होगा साओधी अरब और बाकी मुस्लिम कंट्रीज आगे जा रही है और हिंदुस्तान का मुसल्मान पीछे की तरफ आ ऐसा लग रहा आपको दिरसले सोच की बात है इसमें नजरिया है मैं अक्सर यह कहता हूं कि अपना नजरिया बदलिये तो नजरिया बदल जाएगा आदमी अगर कर दी कि कहीं भी अच्छी चीज नहीं होती कट्रता किसी भी चीज में अच्छा है पर क्या हिंदुस्तान का मुसल्मान कट्र हो रहा है मुसल्मान भारत का वैसे कट्र पहले तो नहीं था इस तरह से लेकिन अभी मुझे ऐसा लग रहा है कि कुछ ऐसी शक्तियां है जो ऐसी लोग राजनीती कर रहे हैं जो उनको कट्रता की तरफ लेके जारे लेके जाना नहीं चाहिए तो कि यह समय इस समय सब को मिलकर चलना कट्रता कहीं भी हो किसी धरम में हो किसी किसी भी उस मरूप में अगर आप देखें वो अच्छी चीज नहीं है आप हम सब को मिलके रहना है मिलके चलना है इस सोच में आप अपने आपको कभी अकेला पाते हैं कभी आपको यह लगता है कि यह बात मैं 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 मुसल्मानों क को क्यों नहीं बता पा रहा हूं? यकीना मुझे ऐसा फिल ऐसास मुझे आता है कि हम क्यों क्यों नहीं समझ पा रहे हैं और हमारे लोग क्यों नहीं समझा पा रहे हैं कहीं न कहीं ये गैप है उसको हमें कम करने की जरूरत है कहीं न कहीं वो जो कमिया है उसको दूर करना चाह अभी ये मौका है और मुसल्मानों के लिए तो खास तोर पे मैं अब चुकी आने वाला जो समय है उसके लिए कहना चाहता हूं कि मुसल्मानों को अब विचार करना चाहिए और विचार किस बारे में करना चाहिए विचार वो करना चाहिए कि उनको ये जो उनको जो जहन में क को विचार अब कर देना चाहिए विचार हो रहा है कि नहीं अभी बहुत दूर की कोड़ी मुझे लगता है कि कुछ लोगों तो को इसकी बास समझी में आ गई है लेकिन बड़े पैमाने पर इसमें मेरी तरफ से बस यही पैगामे की विचार जरूर करना चाहिए संग को आप आपने रास्ट के लिए और सुस्कृति के लिए अपना काम करती है क्योंकि मेरा उनके साथ जो अनुबह हो है वह यह है कि वह हमेशा से जैसे परचारक जीवन होता है अब जैसे परचारक जीवन है महान भागवजी है उनका जो जीवन है वह रास्ट के लिए सबर पिति आ कहा था राष्ट पिता मैंने इसलिए कहा था कि पूरी दुनिया की सबसे बड़ी संस्ता है यह और राष्ट रिशी इसलिए कहा था कि अगर आप इनकी जेवों में देखेंगे तो आपको एक रुपी आभी नहीं मिलेगा इनका जोला इनकी सादगी इनका काम यह समर्पित है अपने देश के लिए तो मुझे जहां तक लगता है कि यह सफेद वत्र वत्र हैं लेकिन यह संत हैं असल संत है जो पचारत हैं इनोंने भी पूरा जीवन अपने राष्ट के लिए अपने देश के लिए समर्पित किया हुआ है जो ये सुनेगा वो ये कहेगा कि इमान साब ने तो पूरी चाशनी उडेल दी है नहीं ये सचाई है और सचाई छुपती नहीं है मैंने जो भी कहा चुकि मैंने उनको देखा है यही तो कमी है कि वो जो मैं किसी का नाम नहीं ले रहा जो पिछली आँ पिछली राज़्जिती पार्टियां थी उन्होंने बस हमें डराकर ही तो रखा कि इन से दूर रहना इनके नस्दीक ना जाना इनकी परचाई से भी वही में के औलत फेमिये को दूर कर रहा हूं कि एक बार आपके अब्बा ने ये शुरुवाद की वो आपको क्या बताते थे मैं उनके बताया क्या, उनके साथ मैं रहा उन्होंने जो देखा, मैंने जो समझा पिज़ को इसी तरह से देखा कि जो बहुत गलत फहिमिया थी, वो यही गलत फहिमिया थी, कि लोग जो है, जिस तरह से, क्योंकि सबसे पहले उन्होंने इसकी शुरुबात करी थी, और वो उस वक्त में, उस वक्त यह सरसंचालक सुदरशन जी थे, वो एक शुरुबात थी, एक दूसरे के नजदीक आने क कि वहीं से यह डालोग शुरू हुआ है, वहीं से यह सबबात चला आ रहा है, और उसको लेके आगे बढ़ा जा रहा है, तिके हमें हमेशे एक बात कहता हूं, कि समाद जालोग है कि समाद हमें, जो हर चीज का हर हाल का समाद हान, नहीं तो कभी आप से कहा गया, कि आपकी दाड़ी उन्हें ना पसंद है, या आपकी टोपी से अधरास है, या आप ला इलाह इलाला मौमद रसुल्ण नहीं गया सकता हूं, दाड़ी भी रख लेता हूं, मुझे लगता है कि संग को ना दाड़ी से कोई आपती है, ना किसी मुसल्मान से आपती है, उन्हें अगर अगर राष्ट के साथ राष्ट विरोधी हैं, तो आप से ये भी कहा होगा कि भारत माता की जय बोलो, जय श्री राम बोलो, मुझे उन्होंने कुछ नहीं बोला, उन्होंने कहा कि जैसे आप चलने वैसे चलिये, मुझे ता अस्ता कोई डर्व, कोई भै उनके साथ रहके नहीं हुआ, लेकिन मैं इतना जरूर कहना चाहता हूँ कि लोगों को समझाना चाहिए, कि जो जो लोगों ने अब तक हमें डरा के रखा, हमें इन से दूर रखा, एक बार नजदीक आके देखो, हकीकत नजर आ जाएगी. तो यह भी तो कह सकते हैं, इमाम साब, कि आपको जरूर कोई तो ऐसा फाइदा पहुचा रहे होंगे, जिसकी वज़े से इमाम साब यह सारी बाते कह रहे हैं। सारी चीज़ छोड़कर अपना जीवन देश के लिए समर्पीत कर देता है, अपना पूरा जीवन राष्ट के नाम लाता है, परचारक बनता है, तो क्या उसके मन में वो भाव होता है कि मुझे प्राइम मिनिस्टर बनना है, क्या उसके मन में भाव होता है कि मुझे कोई ब ज्यादा संग की चर्चा कर रहे हैं, संग के बारे में पीएच्डी की वे ज्यादा दिखाई दे रहे हैं, एक अच्छा इसलाम, एक अच्छा मुसल्मान होने के नाते, यह मेरी सिम्मेदारी है, कि जो सत्य है, उसको भी तो बताऊँगा, तो इमाम सहब अब आगे क्या, असर है, वो तो आपका छहरा ही है ऐपकी जान को भी खत्रा हो सकता है, तो अब आगे क्या करेंगे स्थर मैं जारी कियोस, बदक हमने थी, इसाद दो ना मैं उनको मानता ना मैं ना उनको देखा ना मैं उनको जानता लेकिन मेरा कहना यह है कि इससे माहौल जरूर खराब होता है इससे फत्वों को जारी करके कहीं न कहीं कमुनिटी के अंदर देश के अंदर आपस के अंदर एक माहौल को खराब करने की बड़ी साजिश इस फत रक्कि कर रहा है देश के अंदर अमन शान्ती है उसको खराब करने की कोई बड़ी साजिश तो नहीं है इसको समझने की ज़रूरत है मुझे अपनी फिकर नहीं है मुझे देश की फिकर है इसलिए हमको सतर्स्रें की ज़रू Mahar जा है अचो अभी राम जो विश्नु शंकर है वो कह रहे हैं कि यहां पर बहुत से ऐसे मस्जिद हैं जो मंदिरों को तोड़ कर बनाई गई है तो वहां तक पहुचने में आपको क्या लगता है क्या होना चाहिए और जिस्तिती में इस वक्त हम हैं मुसल्मान को क्या सोच रखनी चाहिए और हिंदू को क्या चाहिए वो हिंदू हो चाहिए वो मुसल्मान हो रुभी का इस बात को दिहान में रखना है कि यहीं तो प्राब्लम आ रही है कि यह हिंदू हो रहा है यह मुसल्मान हो रहा है हमें एक होना है और एक होने के लिए हमें भारतिय होना पड़ेगा जब अग तक हम भारतिय नहीं बनेंगे, हम कहीं तक भी आगे पहुंच नहीं पाएंगे, तो यह सोच हमारी सोच बदल लिया पहले, सोच हिंदूर मुसलमान से हटा के, जाती ओ धर्मों से हटा के, पहले अपने आपको भारतिय बना लो पहले, और फिर जहां तक कोई मसला है इमाम साब इतना बड़ा दिल रखने के लिए तो अभी मुझे लगता है कि मीलो मीलो और सदियों का सफर करना होगा, बहुत ऐसे लोग हैं जो यह विचार रखते हैं, लेकिन आप यह कह रहे हैं कि भारतिय बना लो कर सोचना होगा, तो एक मुसलमान यह कहेगा कि भारतिय क्या होने वाला है, कल कैसे होगा, यह तो अल्ला बेतर जानते हैं, हम नहीं जानते हैं, लेकिन हम आज की बात कर रहे हैं, हम आज की बात यह कर रहे हैं कि हमें आज का हमें भारत और भारतियता जो हमारा में मूल है, मकसद है, हम मंदिर और मस्जित की मैं बात नहीं कर रहा है देश को क्या चीज़ चाहिए असल चीज़ क्या है आज हम आने वाली जे जनरेशन्स हैं उनको क्या देके जाएंगे यह लाई जगड़ा क्या क्या मकसद बताके जाना चाहते हैं आज पूरी दुनिया के अंदर तमाम सारी देश ने ने इजाद कर रहे हैं ने टेक्नॉली लेंगे हम रंगो में खानों में इन सब चीज़ों में पर यह तो आप इमाम साब अर्से से कह रहे होंगे लेकिन सब्सक्राइब करना है लेकर मेरे लिए important है, कल क्या होगा, कल क्या नहीं होगा, कल कैसे होगा, इमाम साब, मैं देश मेरे लिए सबसे important है, मैं इतना समझ पाई हूँ कि आप किसी के खौफ में नहीं रहते हैं, आप बेर फिक्र हैं, यकीनन, इस बात को लेकर, कि आप खुले विचार और मन्द से बात सकते हैं, अगर कोट में जाता है, तो फिर लंब मी लड़ाई होगी, आप चाहते हैं कोट खल निकाले, या बाहर भी इसका कोई रास्ता समाधा निकल सकते हैं, देखिए, मुझे जो मुझे लगता है कि अभी तो चुकी मामला अभी कोट में चल रहा है, और इस बारे में अभी हम कोई फैसला ले या कुछ कह सके, मैं अभी मस्तिती में नहीं हूँ, लेकिन मुझे ये लगता है कि इस समय जो सबसे ज़्यादा जरूरत है, वो रास्त निर्मान की है, मुझे फिकर इस बात किये कि रास्त निर्मान कैसे हो, तो कैसे होगा, वो रास्त निर्मान की में भारती बनना पड़ेगा मुझे मुझे हिंदूर मुसल्मान से उपर उठकर जब मैं भारती बन जाओंगा तो रास्ट निर्मान में आ जाओंगा तो अपने आप सब कुछ बढ़ता चला जाएगा लेकिन आरोप तो यह लग रहे हैं और कॉंग्रेस की तरफ से समस्ता है यह उनके अपने एक विचार होता है हमारा अपना विचार है उसकी हम सोचते हैं कि हम जो कर रहे हैं वह भारत के लिए कर रहे हैं भारतियता के लिए कर रहे हैं रास्ट निर्मान की बात कर रहे हर आदमी अपना सोचता है अपने देश के लिए क्या करना चाहिए इसकी फिकर आज सब को आ जानी चाहिए चुकि अगर आप देखेंगे जापान में जाएंगे जापान में इसा प्राबलम नहीं हो रही है जातियों की धर्मों की मंदिर की मस्जिद की हर जापानी एक ही काम कर रहा है अपने जापान के लिए हम सीखना है हम सब भारतिय बनना हैं आप यकीन मानें कि हम सब को मिलकर ही अपने राष्ट को आगे लेके जाना है क्योंकि हम तो चले जाएंगे हर सवाल के जवाब में आप दुबारा राष्ट्र लाते हैं राष्ट्र निर्मार का जिक्र करते हैं मेरे लिए सर्वपरी हुई है, मेरा जहन हुई है, मेरा धिमाग हुई है, मेरा काम हुई है, मेरा ख्याल हुई है, मेरा देश है, मैं क्या करूँ? मुझे कुछ और दिखेगा नहीं. इस देश को पर आगे कौन ले जा सकता है? कि मैं नेतर्त वा देख लिए मैं उनकी पार्टी से नहीं जुड़ा हूँ और लेकिन कोई अच्छे को तो अच्छा ही कहोगे राहुल गांधी देश की फिक्र कर रहा है मैं उनके बारे मिए कुछ नहीं कहता कि मुझे किसी के बारे में कहना नहीं है मुझे इसकी एलिए कि जो मौजुदा सरकार जो मधी जी कर रहे हैं जो मोधीaba disciplined में देश अगे बढ़ रहा है नहीं, मैं अंतरियामी नहीं हूँ, मैं किसी के बारे में क्या कह सकता हूँ, विपक्ष को लेकर क्या विचार है आपका, विपक्ष के लिए सिर्फ यही विचार है कि उनको देश के प्रती, इमानदारी से सबको काम करना चाहिए, राजनीती से, पार्टियों से, धर्मों से कर देश की फिकर करने लग जाए, तो मुझे लगता है कि देश बहुत आगे बढ़ जाएगा. दोजार चॉबीस में आप कहां देख रहे हैं? मुझे इसलिए समझ में नहीं आते हैं, यह ठीक नहीं है, इस से डिवाइट पैदा होता है, यह डिवाइट हो यह काला यह गोरा है, यह अमीर है, यह गरीब है, यह हिंदू है, यह पैदा है, हम इंसान बनेंगे, तो हमारे बंदर एक दूसरे के लिए महबत आईगी, हम आपस में मुहब्बत आईगी अगर मैं इस समय मेरा एक ही मकसद है रुभी का हम सब को भारती हो मैं समझ गे और मैं आपके इस विचार के साथ सो प्रतिशत इत्फाक रखने वालों में से एक हूँ लेकिन अब सवाल यह है कि आपने क्या कितने भारती आपने बना लिए एक पर सच्चा सपूद बैठा हुआ मुझे नजर आ रहा है जो कह रहा है मैं नहीं तुम कितना कोशिश कर लो नहीं हिंदू करूंगा नहीं मुसल्मान करूंगा मैं भारती के तौर पर आपके सामने पेशाओंगा लेकिन यहां जो नमास अदा करने आते हैं जो आपके पीछ मेरे हाँ दिली से बहुत दूर-दूर से स्पेशल मेरे पीछे नमास पढ़ने जुम्मे में आते हैं वो कहते हैं कि इमाम साब भारत भाडतियता की बात करते हैं यहांपर आज तक हम ने कोई ऐसी बात नहीं सुनी इनसान और भारत और भारतियता हर जुमे की खुद्बे म मिलती है तो पूरे दिल्ली से अलग अलग जगाउं से सिर्फ मेरे पीछे नमाज पढ़ने आते हैं और यहां तादाद में लोगा आते हैं बहुत बड़ी तादाद है और यह तादाद अल्ला करें इंशालला बढ़ती ऐसे ज़िए जब हम इमांदारी से किसी कारे को करते हैं जो कि हम उस काम को लेके चलेंगे तो उसमें बरक्यति होती हैं कामियाभी होती है चुकि मुझे राजनीती से कोई लेना देना नहीं मुझे पार्टियों से लेना देना नहीं मेरे सामने इंसान इंसानियत भारत और भारतियता मेरे लिए सबसे इपार्टेंट है आप यह कह रहे हैं और देखने का नजरिया है, जो मुझे दिखता है, मुझे भारत दिखता है, जो दिख रही है, वो आपस में हम एक दिखते हैं, उसी को आगे है, ये बहुत बड़ी कमी है, जो हमारी तरफ से, हमारे जगा कोई पूरा कर नहीं पाया, आज हमें उन सब से उपर उठके ही एक ह होके जाना है, एक होने के लिए एक ही रास्ता है, इनसान और इनसानियत भारत और भारतियता, इसके लावा आपके पास किसी भी चीज में चली जा रूबी का, आपको सिवाए राजनीती के लावा कुछ नहीं मिलेगा, यहां आपको देश मिलेगा, यहां आपको इनसानिय मिलेगी यही हमारे लिए सबसे इंपॉर्टेंट है यही एक होने का माद्धियम हमारे पास होगा क्या इसलाम इंसानियत और भारतियर ताव यह तीनों एक धागे में आ सकते हैं बिलकुल देखिए इसलाम कम इसलाम हो या कोई भी मजब हो सारे मजब अच्छी बात सिकाते है तो पर ऐसा क्यों प्रतीत होता है जैसे यह मुफ्ती साहब है आपने कहा कि मैंने तो महबत का पैगाम पहुंचाने के लिए वहां पर जाने का फैसला किया लेकिन यह जो लिख रहे हैं जो फत्वा आपके खिलाफ जारी किया है यह बताता है कि इसलाम इस बात की इजासत नहीं देता है और इसलिए मैंने कहा कि या तो आप सही है यह मुफ्ती साहब सही है और ऐसा कोई बिंदू आ नहीं सकता के आप दोनों एक जगास है द्रसल यही है इसी मानसिक्ता को बदलना है अब जो नफरत की है कटरता की है इसी मानसिक्ता को बदलने की अब जरूरत आ गई है और हम सुक को यही करना पड़ेगा आज हमें अपने देश को अगर विश्व गुरू बनाना है न हमें जातियों से धर्मों से और सबसे उपर पूटकर एक होना होगा भारती है आप यकीन मानें कि वो दिन दूर नहीं कि हमारा भारत विश्गुरू बनेगा इंशाला बहुत बहुत शुक्रिया इतना वक्त हमें देने के लिए और इमानदारी से इतनी बाते कहने के लिए माम साब और अपना खूब खयाल रखियेगा बहुत से ऐसे लोग हैं जो आपकी बातों को सुनके आज सुकून में होंगे बहुत से ऐसे लोग हैं जो अब तक शिकायत कर रहे होंगे और शायद आपकी बातों को सुनकर बहतर फील कर रहे होंगे लेकिन आपने देखा हो इस पूरे इंटरिव्यू में अगर मैं गिनने होंगे वो लोग कभी रही दूर होंगे आपसे जो न्यूज मेकर है स्क्रीन पर आपके पास हर खबर पहुँचेगी न्यूज एटीन इंब्या नमस्कार